अस्सलाम वालेकुम, welcome to Shahana's kitchen recipes. आज अपन मेथी और कीमा बनाते हैं। ये पत्तेदार सब्ज़ी है, हेल्थ के लिए बहुत अच्छी है। इसको यूज़ करना चाहिए मेथी को बहुत ज़्यादा। अब आइए मेथी और कीमा बनाते हैं। ये मैंने तेल लिया है तीन से चार चम्मच, जो सब्ज़ी का चम्मच है ना, वो मैंने तीन से चार चम्मच तेल लिया है। अब मैं इसके अंदर डालूंगी गरम मसाला। डेढ़ इंच दालचीनी, दो तेज़पात के पत्ते, आठ दस kali mirch और पाँच छः Laung इसमें मैंने ये डाल दी है। अब मैं इसमें लहसुन अदरक का पेस्ट डालूंगी। लहसुन मैंने लिया है दस से बारह Cloves और दो इंच अदरक और दो Pyaz लिए हैं, उनको मैंने ग्राइंड कर लिया था। अब मैं इसको लहसुन अदरक को अच्छी तरह से इसकी भुनाई करूँगी। जितनी अच्छी आप इसकी भुनाई करेंगे मसाले की, उतना ही सब्ज़ी का, गोश्त का या कोई भी चीज़ आप बनाएंगे उसका taste अच्छा आएगा। ये अच्छा सा भूनते रहें, बराबर इसको चलाते रहें। लहसुन अदरक को बराबर आप हिलाते रहें इसको। अगर आप इसको छोड़ देंगे तो ये नीचे से चिपक जाएगा और ये जल जाएगा, इसलिए इसको बराबर ही इसको चलाते रहना है चम्मच को। लहसुन अदरक का पेस्ट हो चुका है, यह हल्का हल्का ब्राउन पिंकिश हो गया है। इसको अच्छी तरह से हिलाते रहें। जब तेल सेपरेट हो जाए तब आप समझें कि ये मसाला पूरी तरह से भुन चुका है और इसमें पिंक पिंक ब्राउन, हल्का ब्राउन शेड आ जाएगा। अब इसके अंदर मैं कीमा डालूंगी। कीमा मैंने लिया है सात सौ पचास ग्राम और इसके लहसुन अदरक के पेस्ट के साथ में ये है, इसके साथ में कीमे को मिक्स करना है अच्छे से और इसका पा, इसका Pani है वो भी सूख जाएगा इस तरह से। और इसको अच्छे से आप मिक्स करेंगे तो कीमा बिखर जाएगा। अच्छी तरह से इसकी इस तरह से मिक्स करें इसको, ये इस तरह से कीमे को अच्छी तरह से इसके अंदर मिक्स हो गया। अब मैं इसके अंदर डालूंगी Haldee powder थ्री फोर्थ टीस्पून। सबसे पहले जो नॉन वेज बनाते हैं उसके अंदर सबसे पहले हल्दी का यूज़ करते हैं, क्योंकि है ना हल्दी एंटीसेप्टिक होती है। नॉन वेज के अंदर सबसे पहले हल्दी ही डालें। आप जो भी अगर फ़िश मैरिनेट करें तो सबसे पहले हल्दी ही डालें। मटन चिकन जिसमें भी जिसको भी आप यूज़ कर रहे हैं उसमें सबसे पहले हल्दी डालें।
हल्दी डालने के बाद आप इसको अच्छी तरह से इसकी भुनाई करें। कम से कम पाँच मिनट तक आप इसकी भुनाई करें, जब तक इसका पानी नहीं सूख जाता आप इसकी बराबर भुनाई करते रहें। तेल सेपरेट हो जाएगा। अब मैंने इसके अंदर डाला वन टीस्पून नमक और नमक डालने के बाद मैं इसकी दस मिनट तक भुनाई करूँगी, जब तक इसका पानी नहीं सूख जाता। कीमा का पानी सूख चुका है, इसकी अच्छी से मैंने भुनाई कर ली है। इसकी भुनाई बहुत अच्छी हो जाएगी ना तो इसमें किसी, इसमें स्मेल नहीं आएगी। जो स्मेल आती है ना, अगर अपन अच्छी भुनाई नहीं करते हैं, पानी रहने देते हैं तो इसमें स्मेल आती है, इसलिए इसकी बहुत अच्छी भुनाई करनी है। तेल सरफेस पे जब तक नहीं आ जाता तब तक। अब मैं इसमें डालूँगी मिर्च, Lal mirch पाउडर। इसमें ढाई चम्मच Lal mirch पाउडर डाला है और ढाई चम्मच ही धनिया पाउडर डालूँगी। मसाले मैंने इसमें सारे डाल दिए। मसाले डालने के बाद अब मैं इसकी दस मिनट तक भुनाई करूँगी। इसमें पानी वगैरह कुछ भी नहीं डालना है, बस इसी तरह से मैं इसकी भुनाई करती रहूँगी। उसके बाद जब दस मिनट हो जाएंगे, तेल ऊपर आ जाएगा, उसके बाद मैं इसमें पानी डालूँगी। मसाले बहुत अच्छे से भुन जाएंगे, क्योंकि मसाले अच्छे से भुन जाएंगे तो उसकी खुशबू भी अच्छी आने लगेगी। और बराबर इसको हिलाते रहें क्योंकि ये नीचे चिपक ना जाए। अभी इसकी भुनाई करनी है आपको, इसलिए इसको अभी बराबर हिलाना है। मसाले, Adrak lehsan का paste सब डला हुआ है ना, इसलिए आप इसको बराबर हिलाते रहें। मसाला भुन चुका है, मैंने इसकी अच्छे से भुनाई कर ली है। दस मिनट तक मैंने बिना पानी डाले इसकी भुनाई की है।
जितनी आप अच्छी भुनाई करेंगे उतना ही अच्छा इसका टेस्ट आएगा। अब मैंने इसमें 1 कप पानी डाल दिया इसमें, ये इसके बराबर पानी रहेगा, ज़्यादा पानी नहीं डालना है इसमें, क्योंकि मैं इसको आधा घंटे तक इसको पकने के लिए छोड़ूंगी, तो पानी इतना ही डालें, इसके बराबर ही पानी रहे बस। और सिम आग पे मैं इसको आधा घंटे तक पकाऊंगी अभी, क्योंकि कीमा भी गल जाएगा और भुन भी जाएगा इसी में। और सिम आग पे ही रखें आप। 30 मिनट हो चुके हैं। अब यह कीमा बिल्कुल भुन चुका है, इसमें पानी नहीं है और ये गल भी गया है, तेल भी सेपरेट हो गया। अब इसमें मैं डालूँगी मेथी। मेथी मैंने ली है 500 ग्राम। इसको अच्छे से साफ़ करना है और इसका सबसे ज़्यादा ज़रूरी है इसको आप अच्छी तरह से धोएं, क्योंकि है ना इसमें रेत आती है। अगर इसमें रेत रह गई ना तो फिर बहुत मुश्किल हो जाएगी, खा ही नहीं सकते आप रेत अगर रह गई। आप इसको जब तक इसकी रेत साफ़ नहीं होती तब तक इसको अच्छी तरह से इसको मेथी को धोएं और बिल्कुल बारीक बारीक, थोड़ा पानी, पानी निकलने के बाद इसको बारीक बारीक काटना है। मेथी को कैंची से काटना है बारीक बारीक, जिस तरह से हरा धनिया बारीक काटते हैं ना, इस तरह से इसको मेथी को बारीक काटना है। मेथी बहुत फ़ायदेमंद है, आप इसको यूज़ करें और सर्दी में ज़्यादातर ग्रीन वेजिटेबल मटन के साथ में, चिकन के साथ में यूज़ करें।
अब मैं इसके अंदर डालूँगी पालक, बारीक कटा हुआ पालक मैंने इसके अंदर डाला। थोड़ा सा ही मैंने इसको लिया है, 100 ग्राम के लगभग मैंने इसको लिया है, वो इसके अंदर डाला है क्योंकि मेथी कड़वी होती है ना, इसलिए इसका बैलेंस हो जाएगा, इसका टेस्ट अच्छा हो जाएगा, कड़वाहट इसमें नहीं लगेगी, इसलिए मैंने थोड़ा पालक 100 ग्राम इसके अंदर डाल दिया है, इससे अच्छा टेस्ट हो जाएगा। ये पालक मैंने डाल दिया। अब इसके साथ में अच्छी सी भुनाई करनी है पालक और मेथी डालने के बाद। जब तक इसका पानी सूख नहीं जाता तब तक इसकी भुनाई आप करें। तेल सेपरेट हो जाएगा, उसके बाद ही आप गैस को, ये तेल सेपरेट होने लग गया है मेरी, ये हो चुका है कीमा। अब मैं इसके अंदर डाल रही हूँ हरी मिर्ची। तेल देखें, तेल सेपरेट हो रहा है। इसकी 5 से 10 मिनट भुनाई करनी है अच्छी से। और 5 से 6 हरी मिर्च मैंने इसके अंदर डाली है, बड़ी बड़ी डाली है, बारीक करके नहीं डालना, एक की दो करके।
कीमा अच्छा सा भुन चुका है, इसमें तेल ऊपर आ गया है, सेपरेट होने लग गया है। आप इसको अच्छी तरह से भुनाई करें और इसको आप ट्राई करें। कीमा मेथी को आप बनाएं और मुझे कमेंट्स में बताएं कैसा टेस्ट आया, आपको कैसा लगा। बहुत अच्छा टेस्ट इसका आएगा, बहुत लजीज टेस्ट आएगा। आप अपने फ्रेंड्स में शेयर करें, लाइक करें एंड सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।